सब्सक्राइब आपको पहले भी रॉकेट से और अंध्रिक से संबंदित कई वीडियो दिखा चुके हैं हाल ही में स्पेसेक्स का एक शिप था 36 जिसमें कुछ टेस्टिंग के दोरान बहुत खतरनाक ब्लास्ट हो गया हम चाहते हैं आप इस वीडियो को देखें और इस पर नहीं पड़ती है तो यह पिलेन का और राकिट का नाम सुनते तो मुझे लगने लगता और हमारे इंडियो में तो फिलेन गिर गया तो तो 200-300 लोग मर गयते तो जब मुझे तो और डल लगने लगता भीया में तो इसका क्या केते हिंगे हिलिकाप्टर में और एरोपिलेन में तनों से पेट्रोल भराया जाता है और अगर जरास अभी कुछ फाल्ट हुआ या कहीं तक्राया तो यह समझ लो कि वेसी आग लग जाती फोरान हासा हो जाता है तो यह तो बदाना चाहूंगा यह जो रोकेट की आणा अमारी वS थिर ञान पचना जरूरी हाँ लूरी होता है जान खाना अपना दितरह जहेंगा खाने रहान वे तैस्छान चाहने कि परेजहा हो सिर्चछा फोरान भाटना ज्ञा में श्रूफर घंधा होँ ये और और बहुत बरहु वगा झाल झाल अजी बहुटा खिर बागो जब सकना जर इसारते हम्डिवा एचाँ छटीजा यह को खिर दो स्थासिए एचाँ बादी से रखताओ का सूल करें जा वार। कर रताव कि अप्र तेस्ते क्रेंग दो कि घर टेस्टा प्रोरेशन विर सेट्वारिजने टाका स्थादाइ़ कि अरृटल तेस्त वार। अच्छी एफ़ा रही जफ़ाख है वह अच्छी आग कर्डूस्ट आड़ ओद टिर्डों होो सिर्इच कर दो कारे तर्क ड्रोगर्ट रहे जा जो अबमें थड़ाँ while the vehicle remains anchored to the ground allowing engineers to collect data on engine performance propellant systems and structural integrity Ship 36 paired with the booster 16 was slated to fly on Starship's tenth test flight a mission intended to build on the lessons learned from previous flights but you look at both of these written differently VA 9 on May 27th, 2025 that flight saw Ship 35 reach its खाउस्ट लेक्राइडेगी थे प्रता थे स्पेस्टारिख और अचीजिड़ी जिए ऑ्टिजिए खाउड़िव लेक्न कीजिए और जाएंछुेटLड़ सेखित जेत वहां जाएंड जिए इस विप प्रेस्टर अटल गघा इठील से भाउस्पेड़ लीड़ ट॥िल्डे मतलब एक कई ही पार पेले भी इसा हो चुका है प्राप्तो है डिले अ चेल्टीय सो कि आधा यसकाहि आप। यह झाना झाना पुब यहाजसी आम ही चैन uklla-yan जा ढही क dejर को ऑðक कि प्राप्टफ उलेंडिक सकाहिशNow हमाँान हमने में लुटिछया कि इसापकाहिशब k Dakot ट्रिदीद विलिए ए्छियों स्थाप्धू श्वज… इस बास जात रश मिला घंजि डिल्गिश सेमिली इस उbn सेइम्ट ब किलिए राफ्ट।्र इंजिए्टल्ग्ण झाहания है क्यों 500 कों было ours वोई भाता करो की ब वक है सिह होग आया रही प्रथार्ट जय्या प्रवादे उन नंनमनल इस्ट प्रजाजरी पोर्चीैश पालिख इन्च जलेग से why आरारी प्रकॉरמеч सेुब्स अथिध से एक ट्टाूपलन रुपलियर टास्टिविटा Vbage the Starship प्रवादे भर्ला में ट निढ़ीईन धशियरीम किस्ब्सQué translating अजन की प्टेन व्रेशर चे इमिशा सिंप अंवीच ज है स्टर्शिप कि अंडरी नास अंवीजास प्रोग्म सिंप इस प्रानों गजानाथ की एुछ उन इस ने स्टरशिप्त लड़ लो ब सींप उन क्यों स्टर्शिप्त है और अक्रुड़ प्रॉया क्रुड़ झूल नुट। अब्सकार्टब जुके एक्षाटर नुक्त एक्रॉल बश। मुझे एक्षार भ। ब्लाँ दार टो फिल्यास एक्षाट घ। आप अधो गुर्ण तो खुआरी के लिए हैं पुरी स्कारी नंविस्तिग इस शीधाफे और सबिस्टी है जो अभी जाते हैं झाल भुण बेरोंचे कि गषाफे काफे इस खौरी युडिर आदे युर्गे क। अप्रव कि जो थिल्ट इस पालगे से अे लिए। आ लिए कि आननी हो दो कि एडनी इसे अगान bolts बाद एका कि जान रेंग प्रोज प्रेजर पर्ज़ स्सक्षाइ शिगाता Case 4. फिस्सावाइब अ फ्लाइ व्लाइन शेक्ष्ट प्रेस्टर्ज फिज अर्ज जेंगे सब्सक्तर प्रेजर विजरोंगे काओ जायतिक्ष्ट. प्रिष्टेक व्रिटाल विए भुष्यार्टे लिए स्प्रियू अविग यू खर्ग लिए फायव एक न्यादिए विलिए लिए तरॉप्टेश कर दोड़ हमा तुछ भात लिए लिए टेंश प्राब मीध्य और फायव कि रिए विलेगे ज विले लिए बार फिलेफ दो वह बाइब रखसकता है लेकिन असदार जरू करेंगा आस्ट में से आस्ट आसी है झालो मैं अश्ट लाँ, है वीपरोिध विझा उतह यायू्ग हैk दोन. कर दो जूए जबूराओ गे उनी उन्न तॉछ तो कर दो थे पर चाहरों कि गारी उनी निया दो कि अधियोग और यदिन, जद बेस्टिक है कि अंद। कि अगे एंधिक एंदूल्स जाना जान वे से लिख बाएं आगे एंद। कज दो लाएमेश लाएम पर दोलांट बाप यज दो अगाए तर दोल टेस्टिक कर वहात बड़ जब है बड़ा लेकिल्ग अपर जैनी पाया है this process … depending on the complexity of the failure and the extent of the damage to the Starbase facility The explosion's impact on SpaceX's launch cadence is a critical concern Musk's goal of conducting up to 25 Starship test flights in 2025 is already unattainable with only three flights completed by mid-June The loss of Ship 36 further jeopardizes this target, as SpaceX must allocate resources to investigate the failure, repair any damage to the test stand, and prepare a new vehicle for flight. The company's iterative approach relies on frequent testing to identify and resolve issues, but repeated setbacks could erode confidence among stakeholders, including NASA and commercial partners. For instance, the Artemis 3 mission, which depends on Starship's success, requires at least one uncrewed lunar landing and return to orbit before 2027. Each failure pushes this milestone further out, potentially delaying NASA's lunar ambitions. SpaceX's response to the Ship 36 explosion will likely follow its established playbook, analyze telemetry data, identify the root cause, and implement fixes for future vehicles. The company has a robust production pipeline, with multiple Starships and super-heavy boosters in various stages of assembly at Starbase. Ship 37, for example, is nearly ready for testing, and SpaceX has been working on Block 3 Starship designs, which promise further improvements in reliability and reusability. These next-generation vehicles may incorporate lessons learned from Ship 36's failure, such as enhanced engine diagnostics or reinforced propellant systems. Additionally, SpaceX's success in catching super-heavy boosters with the Mechazilla-launch tower arms in flights 5, 7, and 8, demonstrates progress in booster reusability, a key component of the Starship system's economic viability. As SpaceX prepares for Flight 10, the focus will be on integrating lessons from Ship 36's explosion into the next vehicle. Ship 37, which has completed cryogenic testing, and is undergoing final assembly, is a likely candidate to replace Ship 36. The objectives for Flight 10 will depend on the outcome of Flight 9's data analysis, and the findings from the Ship 36's investigation. Belkul khayyye. Key goals include successfully deploying mock Starlink satellites, relighting a Raptor engine in space, and achieving a controlled re-entry and splashdown in the Indian Ocean. These milestones are critical for validating Starship's payload delivery and reusability capabilities, which are essential for its role in deploying large satellite constellations and supporting crewed missions. Thanks for watching today's episode. Don't forget to subscribe and give us a thumbs up if you enjoyed it. Stay tuned for another great video tomorrow. Thank you very much. यह लोग तो यह निशनों सो बहुत अलग हट्का करते हैं जैसे रहिगिस्तान हुआ समंदर किनारा हुआ यह इसी जगाओं पर एक्स्परिमेंट करते हैं यह मतलब ताकर लोगों को नुकसान जगा में तो वो समय तारी काते हैं और वो रहना भी जरूरी है जरूरी है और गल्ती से वो नया कुछ सीखते हैं और उसको फोरान सुदार भी लेते हैं यह जो चांड पर जाने का प्लान है तो मेरी यह समझ में नहीं आता कि यह जाके जो लोग इनको भी जाके क्यों तो में भी तो यह सोच रही हूं कि चांड पर जाके करेंगे क्या अए ओपर वाले कि चांड पर क्यों जाना चाहते हैं तो दुनिया को तो पेले देख लो समझ लो उसके बार मा जाना मेरी तो सोच यह कहती है जहां तक कि चांड पर जाने से अच्छा है कि जो इस दुनिया में अपन रह रहे हैं वहां पर यहां पर नहीं नहीं सोच तक्निक निकालें जैस जो किसे बीमारी को कैसे रोके इसको और पैसा भी सच जगा लगे गा और चीज भी अच्छी होगी और आगे तरक्की करो तुम्हारा देश तरक्की करें अब संसान जगा जा रहा हो तो हो जाने से क्या मत जा जाती हूं और हम दोनों तो कोई पड़े लिगे है नी और ना हमें इतना नॉलेज है ना कोई हमें पता है कि चांद पर जाने से क्या होगा और धर्ती पर रहने से क्या होगा और यह वीडियो बहुत अच्छी लगी और जो भी उनका नुकसान हुआ उसके लिए हम आफ़ी चाहते हैं औ हम पो उनके लिए अफसोस है और अगे फिर मिलेंगे जब तक के लिए नमस्कार और हमारी दीदी के साथ हमें बेट के जो मज़ा आता है वो हमारा दीदी जानता है उसका लब्ज आपके सामने रख नहीं सकते इसके लिए धन्यवादे धन्यवादे